नमस्कार आप देखे हैं वेब दुनिया हिंदी मैं हुरू नाशीश और मेरे साथ हैं एक ऐसे कलागार एक ऐसे सिंगर जिनके बारे मैंने अपने कानों से यह सुना है कि लोग कहते हैं कि जब वो गाते हैं तो असा लगता है कि कोई ऐसी आत्मा की जबान से शब्द निकल र नमस्कार रूना कैसी हैं आप बहुत दिनों के बाद मुलाकात हो रही है वो भी यह इंटरनेट के जरीए ऑनलाइन के जरीए जी सुरेजी मजा नहीं आता है वो वनन वन बेसिस पर बात करने के इतनी आदत रही है आपके साथ बचली अब समय यही मांग करता है जो समय के स साथ लोगों को शांती देने के लिए भी आपने बहुत खुबसुरत प्रयास किया है एक अपने तरह से संगीत की दुनिया को और दुनिया भर को शांती देने का प्रयास किया है उस चैनल के बारे में जानना चाहती है यह मैंने अभी यह करोना के इस महामारी के टाइन पर जो सब को घर पे बैठना पड़ रहा है और साथी दुनिया घर से ही काम कर रही है तो मैंने सोचा क्योंकि पिछले डेट साल से सारे प्रोग्राम्स, रिकॉर्डिंग्स रिकॉर्डिंग्स फिर भी थोड़ी-थोड़ी होती थी फिर अभी बिल्कुल एपसुलूट लॉग्डाउन के वज़े से वो भी बंद हो गया तो मैंने सोचा कि अभी ये सुबा हमारा रियाज तो होता ही है मैं, मेरी बेटी, मेरी वाईफ, हम लोग सब रियाज करते रहते हैं अपना-पना तो मैंने बुला कि बाकी के वक्त में क्या करें तो चुकि मेरा अपना स्टूडियो भी है तो मैंने सोचा कि क्यों नहीं लोगों के लिए हम लोग जो भक्ती का जो जज़बा है उसको क्यों नहीं हम लोग आगे करें तो मैंने सूरेश वाड़कर भक्ती नाम से मेरा अपना चैनल शुरू किया है जो यूट्यूब पे आप लोग देख सकते हैं जिसमें नए नए कंपोजिशन्स, नए नए भक्ती गीत, भजन, मंत्र, जो भी डिवोशनल चीज़ें हैं वो मैं इसमें रिलीज करूंगा जिससे भक्ती की भावना लोगों में जाग पड़े क्यूंकि इस वक्त एक ईश्वरी है जो हम लोगों को बचा सकता है, इतना खराब सनायाया हुआ है, तो उसमें लोगों को थोड़ी मानसिक शांती मिले, उनका टाइम अच्छा गुजरे और मुझे तो हमेशा अभंग भक्ती गीत, भजन गाते हुए लोगों ने सुनाई है, फिल्मों के अलावा, तो मैंने सोचा कि ये हम लोग करेंगे, साथ में आजी वासन भक्ती भी चैनल शुरू किया उसी दिन, जिसमें मेरे स्टूडन्स हैं जो बहुत अच्छा गाते हैं, उसमें से कुछ हैं जो बहुत अच्छा कंपोस भी करते हैं, जो आज का जो गाना है मैंने, मारूती स्टूती जो है, हनुमान स्टूती, वो मेरा एक स्टूडन्ट है, उसने कंपोस किया है, पद्मनाव गायकवार, बड़ा होनार बच्चा है, और बड़ा ही टैलेंटेट है, और बहुत खुबसूरत उसने इसकी तर्ज बनाई है, भ इतना अच्छा लगा मुझे तो मैंने इसको बोला कि इसको मैं गा देता हूँ, तो पहला गाना जो है, वही रिलीज किया है, इस चैनल पर हमने, और फिर आजीवासन साउंड्स भी एक चैनल शूरू किया इसके साथ साथ, जिसमें मेरे स्टूडन्स, घजल, सूफी, गीत मॉर्बिन स्टाइल के गाने, जो लोगों को पसंद आते हैं, वो भी गाएंगे, मेरे स्टूडन्स गाएंगे, कुद कंपोज करेंगे, और मैं ये कहना चाहता हूँ कि, बाहर भी जो गाने वाले बच्चे हैं, जिनको हमारे इस चैनल से, आजीवासन साउंड्स से, हम लो प्रमोट करेंगे, जो भी गाने की इच्चा रखता है, और अच्छा गाता है, हम लोग उनसे पहले गाना सुनेंगे, फिर उनको सिलेक्ट करके उनको प्रमोट करेंगे, तो ये थोड़ा मोटा जो है, प्रमोशन का काम हम लोग करेंगे, जिसमें मेरे भी गाने होंगे, मे को भी गाने की इच्छा रखता है अच्छा गाता है उसको भी हम लोगों के सामने लाएंगे यह हमारा उपक्रम है यह हमारा मोटीर है इसमें सुरीज जी आपके आवाज की जब भी बात आई है एक से भड़कर एक गाने आपके तरफ से हमें मिले हैं इन दिनों मुझे ऐसा अज के संगीत के बारे में क्या आपको भी यह लगता है या सुर्फ मुझे ऐसा लगता है एक वजो गाने चाहे देरना हो जाए की बात हो या फिर बहुत सारे अब में एक एक नाम भी लेती जाऊंगी लगी आज सावन की धर्वों जड़ी है बहुत थैराव था यह कहीं म रूना की लोगों की जिन्दगी इतनी फास्ट हो गई है तो लोगों में ही वो थोड़ा सा ठहराग जो है उसकी कमी हो रही है तो जाहिर है उसका क्या कहते हैं ना कि असर मुजिक पर भी हो जाता है तो मगर हमारे मुजिक डिरेक्टर्स का ये ड्यूटी बनती है कि हमारी जो धरोहर है इंडियन मुजिक की और हमारा जो इतना क्या कहते हैं ना कि सुर्णा खजाना है इसको मिंटिं करना उसको रखना ये भी हमारी Music Directors का काम बनता है गायकों का काम बनता है आज कल का गाना भी बहुत अच्छा है बहुत talented बच्चे हैं talented Music Directors है talented गाने वाली लोग है मगर जो हमारा जो Music है Real Music उसको थोड़ा सा साइड में करके जो बेस्तनाइज ज़्यादा और ज़्यादा सिच्युवेशनल गाने नहीं है फिल्मों में अभी ऐसे ही कोई एक गाना बैग्राउंड में आ जाता है लिप्स पे गाने बहुत कम होते हैं बहुत ही ज़्यादा कम होते हैं अगर होता भी है तो वो कहीं-कहीं बीच में दो लाइने गा के पिछोड़ दिया या 200-300 क्राउड में बीच में हीरो-हीरोईंड डांस कर रहे हैं और वो धमालवाना गाना होता है वो जो आपको जो सौंग के जरीए जो मैटर कहना होता था वो बंद ही हो गया है अल्मोस्ट और सिचुएशन नहीं होती गानों की ऐसी गाना आ जाता है बंबई में धारावी में चल रहा है सड़नली वो स्विट्जरलंड चल जाते हैं कोई तुक नहीं बनती क्योंकि आपने भाँ आपकी फुटेज लाने के लिए गाना रखना होता है तो एक आइटम सौंग रख दिया या एक डांसिंग सौंग रख दिया इसी तरह का पहले कैसे सिचुएशन होती थी हिरो दुखी हो जाता था या सुख में होता था या अपनी बहन के लिए गाता था अपनी प्रेमी के लिए गाता था अपनी माबाप के लिए गाता था यह सब सिचुएशन से बंद हो गई है अभी तो क्या कहते न कि मा के उपर तो कोई गाना बहुत जली से आता नहीं तो यह सारा जो चेंज हो गया है उसके वज़े से गानों की जो आयू है जो longevity songs की होती थी वो कम हो गई है क्योंकि गाने में matter भी नहीं होता है और बाज वक्त क्या हो जाता है कि 95% गाने melody के साथ नहीं आते और हमारा music जो है हमारा film music जो है तो melody oriented ज्यादा होता है यह थोड़ा सा यह थोड़ी दुख़त घटना है मगर यह circle है जो complete होगा अभी वापस फिर melody की तरफ लोग मुड़ रहे हैं जो एक बहुती खुशी की बात है से बहुत सारे सिंगय साथे बहतरीन गर्टें गाते हैं एक गाने से धमाल कर जाते हैं कि आते हैं चले जाते हैं और चले जाते सो क्यों कोई 40 साल तक नहीं टिकता क्यों कोई 25 साल तक नहीं टिकता आप तो घर बहुत लंबा समय है मैं पढ़ते हुए भी आ रहे थी तो पहेली है या फिर उसके बाद भी हुजूर इस कदरना इतरा के चली वहां से लेकर यहां तकी जर्नी आपने रहे की ऐसा क्यों होता है क कि अच्छे सिंगर्स गुम हो जाते हैं क्यों आपकी तरह लंबा नहीं चल पाते हैं अभी रूना जी मुझे मतलब यह मैं एक्सपिरियंस और जो मेरा मेरी स्टडी हुई है इंडस्री को देखते हुए एक तो गाना डायरेक्टर का माध्यम जो होता है उन्होंने क्या पिक्चराइज करना होता है वो यह दो डायरेक्टर को मरेट किया जाता है और उसको साथ-साथ में एक specimen जिसको भूलते है न एक example डिया जाता है कि मुझे इस तरह का गाना मुझे चाहिए तो music director बिचारा क्या हो जाता है वो दायरे में आ जाता है उसकी चारो तरफ वो लाईन कहेंच लेता है उस गाने की जो डायरेक्टर ने सज़ेस्ट किया है तो उसकी सोच जो है वो उसी गाने की इर्द-गिर्द मंडराती रहती है और जो आदमी को खुला छोड़ दिया जाता था पहले कि मुजिक डारेक्टर को मतलब ना डारेक्टर को ना प्रोडूसर को सिटिंग रूम में एंट्री होती थी मुजिक डारेक्टर गाना अपने हिसाब से बना के सिचुएशन समझ ली उन्होंने तो उसके उपर जो लिरिक्स राइटर भी सोच के गाना बनाते थे लिखते थे और एक ताजा situation music director के सामने आती थी और वो ताजगी से उसको compose करता था तो अभी क्या होगा है आपको एक गाना आपकी दिमाग में डाल दिया है क्योंकि एक गाना जो उन दिनों चल पड़ता है अच्छा गाना वो क्यों चल पड़ता है इसको कोई rules regulation नहीं है या उन्होंने film लगने के पहले बहुत बार अगर producer पैसे वाला होगा तो बहुत बार बजाया जाता है तो वो एक थोड़ा से लोगों के दिमाग में आ जाता है तो एक जूट सौ बार बोला जाए तो वो सच लगने लगता है यही कहावत इसके उपर लागू हो जाती की एक चीज आप बजा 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 की जो popular करते हैं तो उसकी बज़ा से वो popular हुआ होता है तो गाने में कोई दम है या producer को या director को अभी gimmick रिवर्ड होते हैं न gimmick मुन्ना भाई, मुन्नी भाई जलेबी खाने की चीज़े तो तक तो ठीक है अभी तो गालियां भी आने लग गए ये गानों में तो लोगों के कान खड़े हो जाते हैं अभी यार इस गाने में गाली है ज़रा सुन लेते हैं तो इस तरह भी पॉपॉलरेटी हो जाती है जो पहले गाना सुनते हुए की तो जल्फ के साए में शांग कर लूँगा सफर ये सफर ये उम्र का पल में तमाँ कर लूँगा ऐसे लगता है ना कि लड़की सामने खड़ी है उसकी जुल्फों को देख के मैं गा रहा हूँ तो ये सिचुएशन हो गई ना तो सिचुएशन होती है उसके साथ जो उसको उसकी जान को मिलते हुए जो वर्ड हम सुनते हैं वो इनसान अपने उपर लागू करता है उसको कि मैं ही गा रहा हूँगे अभी ऐसा नहीं है तो ये गाना क्यों देते हैं ये वेस्टेज क्यों हो जाता है वेस्टेज इसलिए नहीं बोल सकता हूँ कि वो गाना बनाएंगे तो हम लोग गाएंगे तो उसको वेस्टेज नहीं बोल सकते हैं एक अच्छी चीज आ सकती थी वहाँ पर, उसकी जगह आपने कोई gimmick जो so-called गलत फैमी में आप देते हैं कि ये गाना मेरा चलेगा, अगर कोई music director इतना sure, या इतना confident होता कि ये मेरा गाना चलेगा ही चलेगा तो जो गाने डूब जाते हैं क्या है तो ये सबसे बड़ा problem है ना situation है ना अच्छी सोच है ना directors ना producers उसको संगीतकार को खुला छोड़ते हैं या उसको सोचने देते हैं एक कोई चीज उसके दिमाग में डालके एक डबबा भर देते हैं उसमें फिर आपने क्या भरा है काम की चीज भरी है की मट्टी भरी है की गोबर भरा हुआ है आपको पता ही नहीं चलता है sorry कुछ सेबट जो दिमाग में मेरे इन चीजों के लिए आता है वो मेरा बोलना धर्म बनता है क्योंकि मैं अपने माई बाप जो सुनने वाले मेरे माई बाप है उनको हमने उनकी इज़त के लिए उनकी इज़त करने के लिए उनके कानों में रश घोलने के लिए अच्छा ही काम देना चाहिए और मैं तो उपर वाले से यही प्रार्थाना करूंगा कि ये सुबudھ्धी जो है वो उपर वाला हमारे संगीतकारों को हमारे producers को हमारे directors को यह सुगुद्धी दे दे मगर अभी especially अभी पिछले कुछ सालों में देख रहा है अच्छे गाने आ रहे हैं अगली कुछ पाइपलाइन में हैं कुछ आपके गाने फिल्मों में सुनने वाले हैं कहीं कोई म्यूजिक देने की आपकी बात चली है भर हम कहां सुनें अब आपको ऐसा हो गया फिल्मों के लिए फिल्मों में तो अभी बहुत से ज्यादे काम नहीं मेहारा है तोड़ा-थोड़ा कभी-कभी बीच में आ जाता है किसी मृजिक डारेक्टर को मेरी याद आ जाती ये यह प्रोडिसर को याद आती है तो मुझे बुलाते हैं गवाते हैं मगर यह जो काम है जो फिल्म के आलावा बलकुल यह मेरा इंसिट्यूशन है आजी वासन जिसमें मैं नई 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 पौद को तैयार कर रहा हूँ बहुत अच्छे अच्छे बच्चे मेरे यहां से निकल रहे हैं जिनका काफी नाम भी है अभी अल्रेडी प्रोफेशनली गा रहे हैं फिल्मों में और अपना करियर कर रहे हैं इसके अलावा अभी जो मैं अपनी पसंद जो है वो मैं लोगों को सुनाना चाहता हूँ इसमें यह भी में मेरे आजीवासन साउंज में जो मैंने ही गाए हुए गाने हैं वो दुबारा दुबारा मुझे ऐसे लगता है कि यह गाना फोड़ा सा ऐसे होता कि उस वक्त में यंग था जवान था जैसे में गुद्धी चलती थी अभी ओवर दी पीरियड मेरे जो उसमें जो कुछ अलगपन जो अभी मैं स्टेज पर गाता रहता हूं तो लोग बहुत पसंद करते हैं कि या सूरेज जी आप ये गाना स्टेज पर बहुत अच्छा गाते हो या तो वो भी मैं डालने की कोशिश करूँगा आजी वसन सावन पर और नए नए गाने नए नए भजन नए भक्ति गीत जिसमें मैं अपने बच्चों को भी प्रमौट करूंगा और जो भी बहार से हमारी चैनल से अपने आपको प्रेजन करना चाहता है उनको भी मैं दावत देता हूँ कि वो भी हमको कॉंटेक्ट करें हम उनको रिलीज करेंगे बहुत ही खुबस्वत काम है हम लोगों की सब की दुआएं कि संगीत का जो सरिता है वो ऐसी ही बहती रहे और आजी वासन की तरब से एक नई नई सौगात लोगों को और संगीत प्रेमियों को मिलती रहे बिल्कुल बिल्कुल और मैं रुबना जी मैं Basically बहुत क्या कहते हैं लगी अच्छी चीज पसंद करने वाला आदमी हूँ तो मैं अच्छा ही काम लोगों तक पहुँचाने की कोशिश करूँगा मैं कोई ऐसे ये चीज चलने वाली है इसलिए मैं खाली चलने वाली है इसलिए नहीं मैं करूँगा अगर कोई अच्छी चीज लगती है जो थोड़ी सी पूर्थी और चमकती चहकती है वो भी करेंगे नए बच्छों की जैसी सोच है उसको भी हम लोगों के सामें लाएंगे वाव यूट शुक्रिया शुक्रिया थैंक यू वैब दुनिया की सभी से अपील है कि भीड भार से वचे, मास्क पहने वा सैनेटाइजर का इस्तमाल करे साथ ही सोशल डिस्टंसिंग का पूरा पालन करे